हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? तो आज तो पूरे दिन से वीडियो नहीं बनाई, थोड़ी देर पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी एजुकेशन सिस्टम के बारे में, वो तो सुबह बनाई थी बेसिकली जब मैं जिम से आ रहा था, लेकिन अभी डाली है वो क्योंकि मैं बिजी था आज। पर एक जिस चीज़ का क्षण का इंतजार था, मैं आपसे पहले कह रहा था कि cbse बहुत वेल प्लान काम कर रही है इस बार, तो उसी हिसाब से cbse ने आज वो चीज़ कर दी जिसका हमें वेट था। और cbse को मैंने आपको शायद पहले बताया था, पुराने बच्चों को पता होगा, कमेंट करिएगा कि इस बार cbse बहुत ही प्लानिंग से काम कर रही है, इसलिए जो भी पीआईएल वगैरह हो रही है वो सब रिजेक्ट हो रही है, क्योंकि cbse ने बहुत अच्छा प्लानिंग अपनी बता दी है बोर्ड को कि हम ये करने वाले हैं। तो आज cbse ने आपकी Date Sheet घोषित कर दी है Practical के लिए, और जल्दी ही आपकी Term 2 की Date Sheet भी आ जाएगी। तो जो बच्चे अभी भी सोच रहे हैं कि उनके एग्ज़ाम कैंसिल होंगे क्योंकि आपको मिसलीड किया जा रहा है उस हिसाब से, तो अब तो एटलीस्ट आप पढ़ाई शुरू कर दो क्योंकि वो चीज़ नहीं होगी। तो मैं आपको बता रहा हूँ, एक बार सारे बच्चे इसको लाइक और शेयर कर दीजिए। जेई का बताऊंगा, सिद्धार्थ शाक्य, अभी नेम शाउट करूंगा आप सबके जिन्होंने लाइक कर दिया है, शेयर कर दिया है, तो आप सब बच्चे लाइक और शेयर कर दीजिए। ये cbse की वेबसाइट है, केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड, और cbse ने देखिए क्या कहा है। cbse ने एक नोटिस दिया है, guideline for conducting practicals examination project internal assessment for class tenth and twelfth 2022, और ये आज की डेट पर आया 24 तारीख को, है ना। तो ये मैं थोड़ा बिजी था, मेरी क्लास चल रही थी, मैं ऑफलाइन पढ़ाता हूँ अपनी कोचिंग में, तो इसलिए मैं वीडियो नहीं बना पाया। बट, uh, तेजस आ गया, वेरी गुड। जो बच्चे आ चुके हैं वो लाइक कर दीजिए फटाफट और बता दीजिए क्या सीन चल रहा है। तो अब एग्ज़ाम की घड़ी आ चुकी है और एग्ज़ाम की तैयारी आप लोग बड़े ज़ोर शोर से कर दीजिए, क्योंकि अभी भी पढ़कर आप बहुत अच्छे स्कोर ला सकते हो, ये बात मैं बार बार आपसे कहता हूँ। फिलहाल मैं आपको डिटेल बता देता हूँ cbse बेसिकली क्या कहना चाह रही है हमें, और cbse की मैं क्यों बोलता हूँ ये बात कि cbse इस बार वेल प्लान तरीके से काम कर रही है। <clears throat> तो कौन कौन बच्चे हैं मैं नाम शाउट करूंगा, श्रेया भट्ट, कृष्णा दीक्षित, सत्यजीत। मैं पहले उन बच्चों के नाम शाउट कर रहा हूं जिन्होंने इस सेशन को लाइक और शेयर कर दिया है, लेकिन मैं थोड़ा सा आपको साथ साथ न्यूज़ भी देता चलूं और आप अपनी जो भी बातें होंगी मुझसे कहिएगा। यहाँ पर 3 पेज हैं टोटल, 3 पेज cbse ने दिए हैं, 4 5 6 7 8 9 10 11 12, ओ भाई 16 पेज का नोटिफिकेशन आया है पूरा आपका दोस्तों, 16 पेज का नोटिफिकेशन है यहाँ पर। तो चलिए इसको मैं आपको बताता हूँ <coughs> कि आखिर cbse 16 पेज के नोटिफिकेशन में क्या कहना चाहती है। देखते हैं। जिन बच्चों ने लाइक कर दिया है वो LKDH और जिन्होंने शेयर कर दिया है वो SKDH। Date Sheet बहुत जल्दी आने वाली है। मनोज कुमार, ऋषभ सिंह, एक मिनट दे दीजिए मुझे, मैं आप सबके नाम शाउट करूंगा लास्ट में। अ, 5 मिनट लगेंगे मुझे आपको ये पूरा इन्फॉर्मेशन देने में, क्योंकि जो बच्चे केवल इन्फॉर्मेशन लेने आए हैं उनका टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता मैं। तो पहले मैं आपको नोटिफिकेशन दूंगा और उसके बाद मैं लास्ट के 5 मिनट में आपके नाम शाउट करूंगा, लेकिन नाम शाउट उन्हीं के करूंगा जिन्होंने लाइक और शेयर कर दिया है। पहले उनके करूंगा, बाद में अगर टाइम बचा तो सबके कर दूंगा, ठीक है। तो लाइक और शेयर कर दीजिए, अपने सारे दोस्तों को बुला लीजिए।
ये है letter to head of the school principals को कहा है। Subject guideline for conducting practical examination project internal assessment for class tenth and twelfth 2022। Dear ma'am sir, as per provision of scheme of student studies examination by laws prescribed by the CBSE, the practical examination project internal assessment shall be conducted as under. तो कुछ जनरल इंफॉर्मेशन है, देखिए। The practical examination project internal assessment shall be conducted strictly in accordance with the guidelines given on the web link. ये वेब लिंक है, ये मैं पढ़ चुका हूँ ऑलरेडी, तो इसी के हिसाब से पूरा आपका Practical होने वाला है। यानी कि cbse पूरे अपने स्टैंडर्ड तरीके से Practical लेगी, कोई भी छूट किसी को नहीं मिलेगी। समझ में आ रहा सबको? इसके बाद जो bifurcation of term first and term two shall be kept in mind while making preparation and planning for practicals. मतलब ये कहा गया है कि टर्म वन के Practical अलग रखे जाएं और टर्म टू के Practical अलग रखे जाएं, ऐसा ना हो कि टर्म वन के Practical अब आप दे दो। Schools for detail instruction may also refer to section this of framework and significant guidelines available on the web link. एक वेब लिंक दे रखा है। डेट्स क्या हैं? दो मार्च से आपके <coughs> वेडनेसडे होगा उस दिन, दो मार्च से आपके Practical शुरू हो जाएंगे और दो मार्च से Practical शुरू होंगे और लास्ट डेट होगी जो दस दिन पहले before the last examination of the respective classes. मतलब दो मार्च से Practical शुरू होकर और जब तक आपका लास्ट एग्जाम होगा उससे दस दिन पहले तक Practical खत्म करने पड़ेंगे। मतलब Practical की लास्ट डेट, एग्जाम की लास्ट डेट से दस दिन पहले तक स्कूलों को सारे Practical खत्म करने पड़ेंगे। तो ये बड़ी खबर है, दो मार्च नोट कर लीजिए, वेडनेसडे को दो मार्च से आपके Practical शुरू हो जाएंगे। और टर्म वन का रिजल्ट कब आएगा और Date Sheet कब आएगी, सारी बातें मैं आपको बताऊंगा। दो मिनट मुझे दे दीजिए बस। तो आपके जो Practical हैं वो दो मार्च से स्टार्ट हो जाएंगे। मैं आपको बार बार कह रहा था वीडियो बनाकर कि बेटा अपनी फाइल पूरी कर लो, बेटा अपनी तैयारी कर लो, बेटा अपने प्रोजेक्ट बना लो। इसीलिए मैं कह रहा था क्योंकि मुझे पता था कि बहुत जल्द आपका नोटिफिकेशन आने वाला है। No extension of the date shall be considered by the board. Board कोई भी डेट्स का एक्सटेंशन कंसिडर नहीं करेगा। मतलब एक बार अगर आपका Practical छूट गया डेट के बाद तो फिर आपका Practical नहीं होगा। डेट्स फॉर अपलोडिंग मार्क्स, स्कूलों को तुरंत जैसे ही Practical शुरू होंगे दो मार्च से, स्कूलों को तुरंत मार्क्स की अपलोडिंग शुरू कर देनी पड़ेगी। The uploading of marks shall be completed by last date of respective class. अगर लास्ट डेट के बाद स्कूल मार्क्स भेजता है तो फिर उन मार्क्स को cbse कंसिडर नहीं करेगी। इंश्योरिंग एरर फ्री अपलोडिंग, स्कूलों को कहा गया है कि कोई भी गलती ना हो जाए अब अपलोड करने में मार्क्स की, ये सब आपको पता ही है, cbse कहती है। School and examiner shall while awarding uploading marks also keep mind maximum marks allotted for practical project internal assessment for term second as per guideline issued by the.
cbse। मतलब जब आप मार्क्स दो, ये कहा है cbse ने स्कूलों को कि जब आप मार्क्स दो तो आप ये ध्यान रखो कि आप ज़्यादा से ज़्यादा नंबर दो जितने टर्म टू के हिसाब से। अगर मैं ट्वेल्थ की बात करूँ तो ट्वेल्थ क्लास में, अ, ट्वेल्थ क्लास में लौंग खा रहा हूँ मैं, लौंग, ये देखिए लौंग, इसको बोलते हैं लौंग। एक गाना भी है, लौंग द लश्कारा ओ बेबी तेरा प्यार है सारा। तो ये लौंग वो नहीं है, शायद वो कोई और लौंग होती होगी। तो देखिए टर्म टू के मार्क्स पंद्रह होंगे और टर्म वन के मार्क्स पंद्रह होंगे, मतलब, अ, तीस नंबर का Practical होता है फिजिक्स का, तो टर्म वन में केवल पंद्रह मार्क्स मिलेंगे आपको और टर्म टू में पंद्रह मार्क्स मिलेंगे, तो टोटल Practical का आपका फिजिक्स का हो जाएगा तीस नंबर का, समझ रहे हो। तीन मार्च से आपके Practical शुरू हो जाएंगे, दो मार्च से, और प्री बोर्ड स्कूल अब अपनी डेट चेंज करेगा थोड़ी बहुत, या वैसे Practical के हिसाब से तो स्कूल अपनी डेट चेंज नहीं करेगा क्योंकि डेट तो उतनी रही, रहती है और Practical स्कूल ले लेता है। Practical के लिए स्कूल को कोई खास मेहनत नहीं करनी पड़ती। और कोविड प्रोटोकॉल्स स्कूल, ये देखिए इसी की वजह से सुप्रीम कोर्ट सेटिस्फाइड हो गया cbse से। और देखिए <clears throat> मैं सबके नाम शाउट करूंगा, देवार्थ, देवार्था प्रधान, राजीवीर वर्मा, लिया, रिया लखमानी। बेटा इससे जल्दी नहीं कर सकता मैं, मेरे गले में प्रॉब्लम है, तो मैं अपनी पूरी स्पीड से बताने की कोशिश कर रहा हूँ आपको। मैं भी नहीं चाहता कि आपका टाइम वेस्ट हो, और मेरे पास भी उतना टाइम नहीं है कि मैं पूरे एक घंटे तक यहाँ पर आपको ये इन्फॉर्मेशन दूँ। मैं भी जल्दी जल्दी करने की कोशिश कर रहा हूँ मेरे बच्चे, तो आप जल्दी मत, ज़्यादा जितनी जल्दी होगा उतनी मैं कोशिश करूँगा। गलत इन्फॉर्मेशन चली गई तो दिक्कत हो जाएगी, इन्फॉर्मेशन गलत नहीं होनी चाहिए। तो सारे कोविड के प्रोटोकॉल फॉलो करेगा स्कूल, सोशल डिस्टेंसिंग करनी पड़ेगी। तो आप मुझे कमेंट करके बताइए क्या आपके स्कूल में सोशल डिस्टेंसिंग का पालन होता है, क्या आपका स्कूल ये सारे प्रोटोकॉल फॉलो करता है या नहीं करता है, ये आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। जिन बच्चों ने लाइक और शेयर कर दिया है उनके नाम मैं शाउट करूंगा, बस थोड़ी सी देर रुक जाइए। रेगुलर स्टूडेंट्स, क्लास टेंथ के रेगुलर बच्चों का Practical केवल स्कूल ही लेगा, कोई भी एक्सटर्नल एग्जामिनर नहीं आएगा। अरे पढ़ने वालों, अरे पढ़ने वालों, क्लास टेंथ का Practical इंटरनल एग्जामिनर लेंगे, यानी कि आपके स्कूल के टीचर लेंगे, आउटर स्कूल के टीचर नहीं लेंगे। तो ये आपके लिए खुशखबरी है, टेंथ के बच्चों का Practical स्कूल लेगा, बाहर के टीचर नहीं लेंगे। ये बड़ी खबर मैं आपको दे रहा हूं, टेंथ के बच्चों का Practical स्कूल लेगा, बाहर के टीचर नहीं लेंगे, एक्सटर्नल नहीं आएगा। Appointment of external examiner, no external examiner will be appointed by the board for class tenth. लेकिन जो प्राइवेट के बच्चे हैं उनके लिए कोई एग्जाम नहीं होगा Practical का, उनको उनके थ्योरी के बेस पर ही, देखिए pro rata basis based on the marks obtained in theory examination conducted by the board, if not carried forward as per rules of the board, no action is desired from the school in this regard. मतलब स्कूल प्राइवेट बच्चों के लिए कोई एक्शन ना ले, जो उनके थ्योरी के नंबर है उसी के हिसाब से उनको Practical में नंबर दिए जाएंगे, यानी कि उनका कोई there will be no separate practical examination, project, internal assessment in respect of private candidates. तो प्राइवेट कैंडिडेट के तो मजे आ गए, प्राइवेट कैंडिडेट का कोई भी यहाँ पर।
Practical नहीं होने वाला है। तो कॉन्ग्रेचुलेशन प्राइवेट बच्चों के लिए, लाइक कर दीजिए एक बार, और प्राइवेट बच्चों के तो मज़े आ गए, आपका कोई Practical नहीं होना है। <clears throat> ओ मैम, ओ एम एम कह रहा है भैया प्री बोर्ड तीन मार्च तक चलेंगे। अभी मैं इसको इन्फॉर्मेशन को पूरी कर दूं, फिर आपकी बात सुनूंगा पूरी मैं, और जो मेंबर्स हैं, शेयर वाले हैं, लाइक वाले, उनकी मैसेज पहले पढ़ूंगा। Class twelfth regular students, for the regular students sponsored through LOC of class twelfth, मतलब अगर आपका नाम एलओसी में नहीं है तो आपको Practical देने नहीं दिया जाएगा। Based on eligibility bonafide status of the students, practical examination project assessment shall be conducted in the school. आपका Practical स्कूल में होगा। प्राइवेट बच्चों का जो होगा देखिए वो there will be no separate practical examination project internal assessment in respect of private candidates. Private candidates का कोई भी सेपरेटली Practical एग्जाम कुछ भी नहीं होगा, पहले उनके नंबर जो थे उन्हीं के बेस पर उनको नंबर दिए जाएंगे। और carrying over marks of in private students, तो इसके लिए मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा प्राइवेट वाले बच्चों के लिए, सेक्शन ए की, इसको मैं बाद में बताऊंगा कि इनके मार्क्स किस तरह दिए जाएंगे, बड़ा थोड़ा टॉपिक है तो इसको मैं भी नहीं ले रहा हूँ। तो बस इतना समझ लीजिए कि जो प्राइवेट बच्चे हैं उनको पुराने जो उनके मार्क्स हैं उनके बेस पर मार्क्स देंगे। Appointment of external examiner by the boards. The board will appoint external examiners in each school for conducting practicals, examination and project assessment as per the modalities and subjective given in annexure, annexure, annexure 4. मतलब बोर्ड जो है स्कूलों के लिए Practical जो ट्वेल्थ के बच्चे हैं उनके लिए Practical कंडक्ट करवाने के लिए एक अलग से एग्जामिनर भेजेगा। तो ट्वेल्थ के बच्चे ध्यान सावधान हो जाइए, आपके लिए एग्जामिनर आने वाला है, आपके लिए एग्जामिनर आने वाला है। जो ओपन से करते हैं वो Practical स्टूडेंट हैं। बेटा ये cbse की वीडियो है, इसमें ओपन की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, ओपन के अलग गाइडलाइन होते हैं, उसका बोर्ड अलग है, यहाँ पर cbse की बात चल रही है। ओपन के बच्चे वो अलग हैं, cbse अपने प्राइवेट बच्चों की बात कर रही है, आपकी बात नहीं कर रही। cbse आपको गवर्न नहीं करती। तो जो ट्वेल्थ के बच्चे हैं उनका स्कूल में एक एग्जामिनर आएंगे बाहर से। The school authorities are not authorized to make alternate arrangement for conduct of practical examination, project assessment at local level. Practical examination can only be conducted by examiner appointed by the board. मतलब कोई भी स्कूल अपनी मर्जी से किसी को भी Practical एग्जामिनर अपॉइंट नहीं कर सकता, केवल बोर्ड के द्वारा भेजा गया Practical एग्जामिनर ही Practical को कंडक्ट कर सकता है। और मुझे भी जाना पड़ेगा इस काम के लिए, मेरी भी ड्यूटी लगेगी। आपको बता दूं एग्जामिनर जो होते हैं वो cbse भेजती है, एक लेटर आता है हमारे पास, उसके बाद हम जो है Practical लेने जाते हैं वहां पर। Appointment of observers by the board. The board may appoint observers in the schools to oversee the conduct of practical examination. मैंने देखा है हमेशा जब मैं Practical करवाने जाता हूँ तो बोर्ड किसी स्कूल के प्रिंसिपल को या मैडम को वहाँ पर भेजते हैं और वो चेक करते हैं कि स्कूल में Practical ढंग में हो रहे हैं, चीटिंग तो नहीं हो रही है, तो इनको ऑब्जर्वर कहते हैं। cbse की तरफ से स्कूल प्रिंसिपल को ही भेजे जाते हैं, ठीक है ना। ओपन स्कूल का अयान बाद में वीडियो बनाऊंगा। प्री बोर्ड होंगे बेटा, प्री बोर्ड प्री बोर्ड की डेट cbse नहीं देती है, प्री बोर्ड स्कूल का मैटर है, प्री बोर्ड cbse का मैटर नहीं है। प्री बोर्ड को स्कूल कंडक्ट करवाते हैं, cbse का इससे कोई लेना देना नहीं है, समझ लीजिए आप, ठीक है।
Ensuring presence availability of the external examiners. The school shall ensure presence availability of external examiners and observers on all days of conduct of practical examination, project assessment strictly as per the provision of appointment of external examiner by the board. मतलब जितने दिन Practical चलेगा उतने ही दिन वहां पर Practical एग्जामिनर होना चाहिए, नहीं तो वो माना नहीं जाएगा। फिर appointment of internal examiner. There will be an external examiner as well as internal examiner as per policy of practical examination, project assessment. The school shall appoint an internal examiner of adequate experience and expertise in all such subjects, and order shall be issued by the school principal for appointment of internal examiner with complete details of examiner and his duties and responsibilities. मतलब इंटरनल एग्जामिनर को अपॉइंट करने का पूरा काम स्कूल करेगा और इस मामले में जिस टीचर को एक्सपीरियंस होगा, जो डिग्री होगी जिसके पास, जैसे आपको बता दूं मैं ट्वेल्थ के लिए वही टीचर, अ, Practical ले सकता है, उसी टीचर को अलाउड है जो टीचर एमएससी बीएड हो। अगर कोई बीटेक है वो नहीं ले सकता, उसके पास बीएड की डिग्री होनी चाहिए और उसके पास एमएससी मास्टर डिग्री होनी चाहिए। हालांकि बहुत सारे बीटेक टीचर भी पढ़ाते हैं स्कूलों में, लेकिन they are not allowed to be the practical examiner और एग्जामिनर और कॉपी चेकर, उनको अलाउड नहीं है बोर्ड के हिसाब से, ठीक है। Inspection of laboratory and equipment by external examiner. बाहर से एक एक्सटर्नल एग्जामिनर आएंगे जो आपके स्कूल की लैब को चेक करेंगे, आपके सारे इक्विपमेंट चेक करेंगे, क्या आपके स्कूल में सारे इक्विपमेंट हैं या नहीं हैं, क्या आपके स्कूल में सारी लैब है। अब आप मुझे कमेंट करके बताइए क्या आपके स्कूल में लैब है, क्या क्या आपके स्कूल में लैब की फैसिलिटी है या नहीं, ये आप मुझे कमेंट करके बताओ कि आपके स्कूल में सारी फैसिलिटी लैब की है या नहीं। In case of any shortcoming, the same should be brought to the personal notice of the principal head of the school, who shall be responsible for making arrangement and making up the shortcoming such reported. मतलब अगर स्कूल में कोई सामान नहीं है, कोई लैब में कोई सामान नहीं है, तो वो स्कूल के प्रिंसिपल की जिम्मेदारी होगी। प्रिंसिपल विल बी रेस्पॉन्सिबल। अगर स्कूल में कोई प्रॉब्लम मिलती है किसी तरह की तो प्रिंसिपल को रेस्पॉन्सिबल माना जाएगा। अगर आपके स्कूल में लैब में सामान नहीं है, अगर आपके स्कूल में लैब टूटी फूटी पड़ी है, अगर आपके स्कूल में Practical करवाने का सामान ही नहीं है, इलेक्ट्रिसिटी के बोर्ड नहीं है, बारहवीं में तो इलेक्ट्रिसिटी के Practical होते हैं, तो वो आपके स्कूल के प्रिंसिपल होंगे। आप मुझे कमेंट करके बताइए, मैं कमेंट पढ़ रहा हूँ आपके सबके, क्या आपके स्कूल में लैब अच्छी है, क्या क्या आपके स्कूल में, अ, अपरेटस हैं, क्या आपके स्कूल में Practical करवाए जाते हैं क्या, ये सारी बातें आप मुझे कमेंट करके बताएंगे। क्या आपके स्कूल में सारे अपरेटस हैं? Conduct of examination assessment in sessions. To ensure fair and proper assessment, practical examination, project assessment should invariably be conducted in 2 or 3 sessions in a day if the number of candidate is more than 20. अगर आपके स्कूल में 20 बच्चे से ज़्यादा हैं क्लास में, तो फिर एक से ज़्यादा शिफ्ट में Practical करवाने होंगे, मतलब एक बैच में 20 बच्चे से ज़्यादा नहीं हो सकते। अब आप मुझे कमेंट करके बताइए आपके स्कूल में एक बैच में कितने ब-, मतलब आपके स्कूल में ट्वेल्थ के कितने बच्चे हैं और टेंथ के कितने बच्चे हैं, टोटल सेक्शन कितने हैं आपके स्कूल में, जल्दी जल्दी कमेंट करो।
Top gun, what is the meaning of private candidate? Private candidate वो होते हैं जो स्कूल नहीं जाते और डायरेक्ट फॉर्म भर देते हैं cbse से। जनरली ऐसे कैंडिडेट वो होते हैं जो फेल हो जाते हैं और नेक्स्ट ईयर स्कूल उनका एडमिशन नहीं देते, पर वो डायरेक्ट cbse से फॉर्म भर लेते हैं और एग्जाम देते हैं बच्चों के साथ, पर वो स्कूल के बच्चे नहीं माने जाते हैं। कितने बच्चे हैं आपकी क्लास में, जल्दी जल्दी कमेंट करो। जैसे कि एक बच्चा लिख रहा है प्रतिमा चौधरी 80 बच्चे हैं, और लक्की प-, पाचर कह रहा है 50 बच्चे हैं। ओ माय गॉड, मोहित क्लास स्ट्रोक कह रहा है 300 बच्चे। ओ भाई, रिया के एक सेक्शन है, संस्कार के 400 बच्चे। ओ भाई मारो मुझे मारो यार, इतने बच्चे भाई, 300 बच्चे। अपनी क्लास के सेक्शन बताइए कितने हैं, कितने बच्चे हैं टोटल। ओम भैया क्या स्कूल अपने हिसाब से 2 मार्च से term 2 एग्जाम ले सकता है? नहीं नहीं, <laughs> term 2 एग्जाम स्कूल नहीं ले सकते। term 2 की Date Sheet स्कूल देगा तभी होंगे एग्जाम, मतलब बोर्ड देगा तभी एग्जाम होंगे, अदरवाइज कोई भी स्कूल term 2 के एग्जाम नहीं ले सकता है। Uploading of photographs through app link, the schools are required to upload the photograph of the conduct of examination assessment. मतलब जब आपके स्कूल में Practical हो रहा होगा तो उसके फोटो खींचे जाएँगे बाय द ऑब्जर्वर, जो cbse के ऑब्जर्वर आएँगे उसके फोटो ऐप पर, app link will be provided to the school for uploading one group photograph of each batch during the practical examination. ये मेरे साथ हुआ है जब मैं last year to last year practical लेने गया था, तो वहाँ पर जो cbse के ऑब्जर्वर आए थे उनके साथ हमारा ग्रुप फोटोग्राफ हुआ था और उस फोटोग्राफ को cbse की वेबसाइट पे अपलोड किया गया था। ठीक है, तो जो भी बच्चे होते हैं उनका फोटोग्राफ अपलोड करना पड़ता है ताकि ये प्रूफ रहे कि Practical टाइम पे हो रहे हैं और Practical सही तरीके से किए जा रहे हैं। तो ये बहुत बड़ी चीज़ है। The software will ensure the photograph uploaded are geo tagging and time tagged. मतलब फोटोग्राफ को जियो टैग करना पड़ेगा। क्या आपको पता है जियो टैगिंग क्या होती है? स्कूल का जियो टैग मतलब ये Practical स्कूल में ही हो रहा है। स्कूल का सॉफ्टवेयर एआई, एआई जानते हो, ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी एआई, ये चेक करेगी कि Practical स्कूल में ही हो रहा है या Practical कहीं बाहर हो रहा है। ऐसा तो नहीं कहीं स्कूल के कहीं तहखाने में Practical हो रहा है, घर <coughs> प्रिंसिपल के घर पे Practical हो रहा है, बच्चे के घर पे Practical हो रहा है, किसी बड़े नेता मंत्री के बच्चे के घर पे Practical हो रहा है, तो इसको जियो टैग करना पड़ेगा। The software some other information such as batch number, total batches, date and time etcetera will also be required to be uploaded at the app link. Attendance sheet, एक अटेंडेंस शीट भरनी पड़ती है, वो तो आपको पता होगा। सारा मटेरियल स्कूल देगा। New answer book for practical, it shall be ensured that practical answer book supplied by the regional office is used in practical examination. It is to be ensured that examiner completes all entries in practical answer book. मतलब कोई भी बच्चा बोर्ड की दी गई कॉपी के अलावा किसी कॉपी में नहीं लिखेगा। सारे बच्चों को बोर्ड के द्वारा दी गई कॉपी में ही लिखना है, इसके अलावा किसी भी कॉपी में नहीं लिखना है। Apart from conducting the practical examination, project assessment of the student of your school, you shall also ensure relieving of your PGTs deputed by the board for conduct of practical examination, project assessment in other school. मतलब ये नहीं कि अपने स्कूल में तो Practical करवा लिया लेकिन अपने पीजीटी को बाहर नहीं भेजा, तो आपके स्कूल के जो स्कूल के टीचर हैं आपके, वो भी दूसरे स्कूल में जाएँगे, बट ओनली पीजीटी। पीजीटी क्या होते हैं? जो मास्टर डिग्री होती है जिनके पास और जिनको 3 साल का एक्सपीरियंस होता है और जिन, जिनके पास बीएड की डिग्री होती है उनको पीजीटी बोलते हैं।
क्लियर? तो ये पूरा प्रोसेस मैंने आपको बता दिया। डॉक्टर संयम भारद्वाज जी के साइन है और ये cbse की वेबसाइट पर है। ये देखिए scale of staff, rates, remuneration, ये बताया कि किस किस स्टाफ को, असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट को कितने पैसे मिलेंगे, टीचर को कितने पैसे मिलेंगे, फिजिक्स लैब के असिस्टेंट को कितने पैसे मिलेंगे, ये सारी चीज़ें यहाँ पर लिखी हुई हैं। तो ये तो कोई system procedure for conducting practical examination, किस तरह Practical होना है, ये पूरे रूल्स लिखे हुए हैं। ये देखिए, question for the viva voce should be asked by both examiners and should relate either of the project that student has prepared for practical examination in hand. Question of more general nature should be avoided. मतलब केवल Practical से रिलेटेड क्वेश्चन ही पूछने चाहिए, जनरल नेचर के क्वेश्चन अवॉइड करने चाहिए उधर उधर के कि ये बताओ ये बताओ। The selection of practical experiment from the list of practical experiment supplied by the board should be done through the conscience of both the examiner. ये नहीं कि सिर्फ एक्सटर्नल एग्जामिनर ही पूछेगा, इंटरनल एग्जामिनर भी सवाल पूछेगा। ये नहीं हो सकता कि केवल एक्सटर्नल एग्जामिनर सवाल पूछेगा, आपके स्कूल के टीचर को भी सवाल पूछने का अधिकार होगा। क्लियर समझ में आ रहा है सबको? तो रूल्स यहाँ पर बहुत तगड़े हैं और रूल्स मैं आपको एक एक करके बता रहा हूँ। ये देखिए, investi question of more general investigative project, especially those that show considerable amount of effort and originality on the part of the student should get suitable high marks. मतलब जो बच्चा प्रोजेक्ट बनाएगा उसको ज्यादा नंबर दिए जाएँगे। अरे पढ़ने वालों, अरे पढ़ने वालों, ये बहुत बड़ी खबर है बच्चों। ये देखिए, कुछ बच्चे प्रोजेक्ट नहीं बनाते हैं। अगर इसमें लिखा हुआ है कि अगर बच्चे ने प्रोजेक्ट बनाया है या कोई मॉडल बनाया है या कोई वर्किंग मॉडल बनाया है तो उसको ज़्यादा मार्क्स दिए जाएँगे। Should get suitable high marks, while project of a routine और stereotype nature should only receive mediocre marks. मतलब अगर आपने कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बात चीज़ बनाई है उस पर ज़्यादा नंबर मिलेंगे, और अगर आपने कोई जनरल चीज़ बनाई है, चार्ट वार्ट बनाया है, उस पर आपको नॉर्मल नंबर मिलेंगे। तो अगर आप एक अच्छा सा प्रोजेक्ट बना लेते हो तो उसका फ़ायदा होता है। तो कुछ बच्चे क्या करते हैं, मार्केट से प्रोजेक्ट ले आते हैं, तो वो उस पर नंबर नहीं मिलेंगे, मार्केट के प्रोजेक्ट पर ज़्यादा नंबर नहीं मिलेंगे। आप अपने हाथ से बनाओगे, पता चल जाता है टीचर को, अपने हाथ से मेहनत करके आप कुछ बनाओगे उस पर आपको ज़्यादा नंबर मिलने वाले हैं। एक बच्चा लिख रहा है डर लग रहा है, डरने की क्या बात है जब अनुराग भैया साथ हैं। अरे पढ़ने वालों, अरे पढ़ने वालों, डरने की क्या बात है जब अनुराग भाई साथ है। कदम कदम पे मेरी तुम्हारे साथ बात है, तुम्हें मैं डरने ना दूँगा, तुम्हें मैं गिरने ना दूँगा, हर कदम पर तुम्हारा साथ मैं दूँगा, डरने की कोई बात नहीं है दोस्तों, मैं साथ हूँ जो आपके सबके। यार बहुत तगड़े भाई रूल हैं इस बार तो। In the assessment and award of marks, follow strictly the marking scheme which is given in the list of practicals. Marking scheme board की follow करनी है। Every effort should be made to reach a consequence of the marks to be awarded in individual candidates. If difference of 1 or 2 marks still persist even after discussion, the average marks should be awarded. Thus, there should be no deviation from this rule. ये देखिए cbse ने बहुत मुश्किल मतलब कहा है कि मार्क्स में ज़्यादा डिफरेंस नहीं होना चाहिए बच्चों के। Marks awarded for laboratory record, viva, project and practical must be separately shown on the answer book. बच्चे की कॉपी होती है, उस पर लिखा होता है आपने कितने मार्क्स किसको दिए हैं, उसी हिसाब से आपको मार्क्स देने पड़ेंगे। ठीक है, और डरो मत एग्जाम से, एग्जाम से डरिए मत, रिलैक्स रहिए, रिलैक्स होके पढ़िए, आपका सब कुछ बढ़िया होगा, चिंता मत करिए बिल्कुल भी, मैं आपके साथ हूँ। No fractional marks should be uploaded in the award list, मतलब पूरे पूरे नंबर देने, ये नहीं 25.5 तो इसको 26 नंबर माना जाएगा, 25.5 को 26 नंबर माना जाएगा। अरे पढ़ने वालों, अरे पढ़ने वालों, कोई भी टीचर आपको फ्रैक्शनल नंबर नहीं दे सकता। जैसे क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज होता है कि किसी भी इलेक्ट्रॉन पर चार्ज, किसी भी ऑब्जेक्ट पर चार्ज पूरा पूरा होता है एन ई, ऐसे ही किसी बच्चे के अगर 25.5 नंबर आ रहे हैं 30 में से, तो उसको 26 नंबर बनाना पड़ेगा। If irregularities are observed by the either of the examiner in the conduct of the practical examination, project assessment, same must be included in the examiner report and it should be sent to the assistant secretary confidential of the concerned regional office within 3 days of the conduct of the practical examination. मतलब अगर किसी एग्जामिनर को लगता है इंटरनल या एक्सटर्नल को, इंटरनल तो बोलेगा ही नहीं, एक्सटर्नल को लगता है कुछ गड़बड़ हो रही है स्कूल में, Practical में चीटिंग हो रही है, तो 3 दिन के अंदर फैक्स या मेल से 3 दिन के अंदर या स्पीड पोस्ट से बोर्ड को भेजना पड़ेगा कि इस स्कूल में गड़बड़ हो रही है और स्कूल के अंदर Practical सही तरीके से नहीं किया जा रहा है। Marks of practical examination project assessment shall be uploaded by the internal and external examiner together on the link provided. Immediately after the assessment is over, the marks should be uploaded on the date of the examination and from the school where practical examination is conducted by the external examiner. मतलब आपको बता दूं, जब हम Practical लेने जाते हैं तो खाना भी नहीं खाते, चाय भी नहीं पीते, एकदम Practical कंडक्ट होते ही पहले मार्क्स को अपलोड किया जाता है और मार्क्स को स्कूल की वेबसाइट से ही अपलोड किया जाता है, स्कूल के इंटरनेट से अपलोड किया जाता है। ये नहीं कि आप बाहर जाके साइबर कैफे से अपलोड कर दोगे, आपको स्कूल के ही इंटरनेट से उसी लोकेशन से आपको मार्क्स अपलोड करने पड़ेंगे, जिसको कि cbse का एआई सिस्टम पकड़ लेगा कि आपने स्कूल से ही मार्क्स अपलोड किए हैं, कहीं और से किए हैं। After uploading practical marks online, two hard copies of the award list be generated which shall have to be signed by both examiners, internal as well external. No correction in the marks will be accepted on hard copy. मतलब कोई काट फीट, कोई करेक्शन एक्सेप्ट नहीं की जाएगी। One copy of the award list duly sealed shall be handed over by the external examiner to the principal head of the institution whose students practical examination project assessment has been conducted by the external examiner along with the answer books, and second copy duly sealed will be sent to the concerned regional office by the external examiner. तो सारे रूल हैं, ये सारे रूल आपके काम के नहीं है, स्कूलों के लिए हैं, इनके लिए मैं वीडियो बनाऊंगा अलग-अलग से। और अगर आपको ज़्यादा कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप जो है विजिट cbse वेबसाइट कर सकते हैं, वहाँ पर आप ये पूरा पढ़ सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको ये लिंक दे दूंगा इसका, वहाँ से आप पढ़ लेना इसको, क्योंकि फाइनल इन्फॉर्मेशन यहीं पर आपको मिलेगी। मैंने जितना मेरे अंदर बुद्धि है उसके हिसाब से एक्सप्लेन किया है, but I will not be responsible for any error, क्योंकि मैं हो सकता है इंग्लिश को हिंदी में गलत पढ़ रहा हूँ। तो आप फाइनल डिसीजन लेंगे इस नोटिस के बाद।
इसको पढ़ने के बाद मैं आपको न्यूज़ देना चाहता हूँ, अपनी पूरे बुद्धि के हिसाब से, होश हवास से मैं सही सूचना देने की कोशिश कर रहा हूँ, बट अगर कोई गलती सूचना होती है तो I will not be responsible. Please go to the CBSE website और the link provided in the description और अपने आप पढ़िए। फिलहाल आपके Practical 2 मार्च से शुरू होकर आपके लास्ट एग्जाम से 10 दिन पहले तक चलेंगे। 10वीं क्लास में कोई एक्सटर्नल एग्जामिनर नहीं आएगा, ट्वेल्थ क्लास में एक्सटर्नल एग्जामिनर आएगा। जो बच्चे प्रोजेक्ट बनाएंगे कुछ अलग सा अच्छा सा अपने हाथ से, उनको ज़्यादा नंबर दिए जाएंगे। वाइवा को Practical या प्रोजेक्ट से ही पूछा जाएगा, जनरली जनरल क्वेश्चन कम पूछे जाएंगे और सेम डे आपके मार्क्स भेज दिए जाएंगे। और एक्सटर्नल एग्जामिनर केवल ट्वेल्थ में आएगा और टेंथ में एक्सटर्नल एग्जामिनर नहीं आएगा। प्राइवेट कैंडिडेट को Practical नहीं देने होंगे, प्राइवेट कैंडिडेट को अलग से कोई एग्जाम नहीं देना पड़ेगा Practical का, उनको थ्योरी के बेस पर ही प्रो रेटा बेस्ड मार्क्स दिए जाएंगे। इस नोटिस को आप ध्यान से पढ़ लें। तो यहाँ पर मैंने पूरी इन्फॉर्मेशन आपको दे दी है। ये सारी जो इन्फॉर्मेशन है स्कूलों के लिए, आपके लिए नहीं है। स्कूल को कैसे काम करना है, क्या करना है, सब दे रखा है, तो हमारा काम ये नहीं है बताने का आपको। और जिन जिन सब्जेक्ट के Practical हैं वो हैं, इसमें लिस्ट है नीचे, तो वो भी आप देख लेना। फिलहाल तो मैंने आपको बता दिया है कि इसको आप जो है ये नोटिस देख लीजिए ध्यान से। अब मैं आपके कमेंट लेता हूँ और आपके नाम शाउट करता हूँ थोड़े से बच्चों के जिन्होंने लाइक और शेयर किया। अब आपको कोई सवाल है मुझसे पूछ लीजिए, मैंने पूरा नोटिस आपको बता दिया। बीस टोपी, अटेंडेंस is लो, क्या cbse मुझे एडमिट कार्ड देगा? स्कूल भेजता है आपकी अटेंडेंस, cbse को आपकी अटेंडेंस नहीं पता होती है। अगर आपके स्कूल ने आपकी अटेंडेंस शॉर्ट कर दी तो एडमिट कार्ड नहीं मिलेगा, और अगर आपके स्कूल ने अटेंडेंस शॉर्ट नहीं करी तो फिर मिल जाएगा। तो एक बार अपने स्कूल से पता कर लो कि आपके अटेंडेंस शॉर्ट तो नहीं है, ये पता कर लीजिए एक बार। प्रदीप्ता कुमार मिश्रा सर, हमारे प्री बोर्ड एग्जामिनेशन 2 मार्च से हैं, हम क्या करें? बेटा आप पढ़ाई करो, अगर 2 मार्च से हैं तो आप चिंता क्यों करो? स्कूल का काम है Practical लेना, आपका काम नहीं है, आपका काम पढ़ाई करना है, काम स्कूल का है। Saurabh Rai, pre board is important. देखो प्री बोर्ड के मार्क्स तो नहीं जुड़ते हैं बोर्ड में, बट प्री बोर्ड आपकी प्रैक्टिस के लिए इंपॉर्टेंट होता है, तो I advise to give the pre board exams, कोई प्रॉब्लम नहीं है उसमें। कृष्णा बजोरिया सर, हम लोग का स्कूल एकदम भी लीव नहीं दे रहा है फॉर लर्निंग क्योंकि एग्जाम भी आ रहे हैं। बेटा स्कूल का मैटर आपको देखना है, मैं स्कूल के मामले में कोई इंटरफेयर नहीं कर सकता आपके, क्योंकि अब स्कूलों को परमिशन है स्कूल खोलने की। तो आप प्लीज़ पढ़िए, मेहनत करिए और ये सोचिए कि आप अकेले नहीं पढ़ रहे हो, लाखों बच्चे पढ़ रहे हैं, आपसे पहले लाखों बच्चे पढ़ चुके हैं, आपको पढ़ना है और प्रेशर के बिना सफलता नहीं मिलती लाइफ में। राघव ठकराल सर, इसमें इंग्लिश स्कोर में नो एक्सटर्नल एग्जामिनर लिखा है, इसका मतलब है कि ए एस एल इंटरनल होगा। यस बेटा। सर एनडीए का पेपर है मेरा, okay very good. Samriddhi Gupta, I have one question sir, पूछो। आरू को डर लग रहा है, बिल्कुल डरने की कोई बात नहीं है। जसविंदर सिंह बग्गा, आप लोग बचपन से किस लिए पढ़ रहे थे? आप लोग बचपन से प्रेप क्लास से अब तक क्यों पढ़ रहे थे? इसी के लिए तो पढ़ रहे थे, ट्वेल्थ के लिए। और आज जब एग्जाम हो रहे हैं तो आप डर रहे हो, है ना? ये बात समझ में नहीं आई। Hello team.
भूमिका श्रृंगी, डमी एडमिशन के Practical कैसे होंगे? डमी एडमिशन आपके लिए, स्कूल के लिए और बोर्ड के लिए वो आपका रेगुलर एडमिशन है। इसको पीछे करके देखना एक बार, बहुत रिफ्लेक्शन है, इसका पहले तो कभी नहीं हुआ, उसकी वजह से शायद। लाइट, इस लाइट को इधर लगाना साइड में एक बार, बच के वहाँ से निकाल के लगाओ। तो डमी एडमिशन रेगुलर एडमिशन ही होता है। इशिता गोयल, हमारे स्कूल में तो Practical आंसर शीट में कॉपी कर देते हैं, एक फोटोकॉपी शीट। बेटा आपके स्कूल में अगर ऐसा कर रहे हैं और पकड़े गए तो आप भी जाओगे फिर। भैया Date Sheet कब तक आएगी आपके हिसाब से? बेटा मेरे हिसाब से मुझे क्या पता कि Date Sheet कब आएगी, cbse के हिसाब से है। मैं जब आएगी बता दूंगा आपको, है ना। मेरे हिसाब से कुछ नहीं है, मैं अपने हिसाब देना बंद कर दिया। अब अब मैं आपको वो इन्फॉर्मेशन देता हूँ जो होती है। अब मैं अपने दिमाग से कुछ नहीं बोलता कि अब आएगी, फिर आप कहते हो सर आप तो बोल रहे थे आएगी, अब तो आई नहीं, झूठ बोल रहे हो। भैया जब आएगी बता दूंगा, cbse बताएगी, मैं क्या बताऊंगा, मेरा काम नहीं है। मुझे मिनिस्टर बना दो एजुकेशन का, फिर से बता दूंगा मैं क्या कब होने वाला है। सर term 2 कितना डिफिकल्ट आएगा? ठीक आएगा, कोई ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं आएगा, आपके सिलेबस ही आएगा। और देखिए बोर्ड बहुत हेल्प कर रहा है आपकी। बोर्ड ने कहा है कि बच्चों को जो एग्ज़ाम में आप, आपने असल में इसकी सेटिंग नहीं कर रखी वहाँ से, उसकी क्या है वो, ओ इसके सामने तार आ रहा है इसलिए ऐसा हो रहा है शायद। हाँ इसके सामने तार से हो रहा है, नहीं नहीं इसके सामने से नहीं हो रहा, ठीक है अब थोड़ा इम्प्रूवमेंट हुआ है, ठीक है ठीक है फाइन। एक लाइट और मंगा लेंगे साइड में के लिए। सर Practical कब तक चलेंगी? आपके Practical 2 मार्च से लेकर आपके लास्ट एग्जाम की डेट से 10 दिन पहले तक चलेंगे। मान लो आपका एग्जाम लास्ट का है 1 मई को, तो उससे 10 दिन पहले यानी कि 20 अप्रैल तक आपके Practical हो सकते हैं, ठीक है। अब मैं कुछ नहीं बताऊंगा आपको Date Sheet कब आएगी, मैं जब आएगी तब बताऊंगा, ये मैंने डिसाइड कर लिया, कुछ भी अंदाज़ा नहीं मारना है। अब, अब आपको वही बताना जो है, बहुत हो गया। Samriddhi Gupta, have a great day, thank you. Bank buster, Samrat biography, चलो पूछ लो अपने सवाल, फिर मैं इसको बंद कर रहा हूँ। सर आप इलेक्शन में खड़े हो जाओ, हम आपको एजुकेशन मिनिस्टर बनाएंगे, thank you. जब खड़ा होऊंगा तो वोट दे देना अगर मैं खड़ा हुआ कभी, ठीक है। रशीद शर्मा, हाँ एक प्रॉमिस करता हूँ, अगर मैं एजुकेशन मिनिस्टर बना तो भाई तुम्हारी कोई दिक्कत नहीं आने दूंगा, ये प्रॉमिस कर रहा हूँ। सर हमारे तो प्री बोर्ड 2 मार्च से शुरू होंगे। वैभव गेमिंग, अगर आपके प्री बोर्ड 2 मार्च से होंगे तो Practical भी 2 मार्च से ही है। Practical सिर्फ एक दिन होता है, तो आप डरिए मत कि आपके प्री बोर्ड 2 मार्च से हैं तो Practical कब होंगे। Practical के लिए एक दिन चाहिए बस, तो डरने की क्या बात है इसमें? क्यों भाई डरने की क्या बात है इसमें बताओ, डरते हो आप लोग? असल में आपकी गलती नहीं, आप बहुत दिन से स्कूल नहीं जा रहे हो ना, तो आपकी हिम्मत मानता हूँ मैं कि आप लोग इतने हिम्मती वाले बच्चे हो कि आप कम से कम डरते तो नहीं हो, मतलब आपका बैच सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बैच है, ध्यान रखिए। Sir big fan from Patna technical Saigal, thank you. Physics classes explain once again. देखो मोटी मोटी बात बता देता हूँ, Practical 2 मार्च से स्टार्ट हैं और आपके एग्जाम की लास्ट डेट से 10 दिन पहले तक हो सकते हैं, नंबर 1। नंबर 2, 10वीं के एग्जाम में कोई भी एक्सटर्नल एग्जामिनर नहीं आएगा, 10वीं का पेपर आपके स्कूल ही कंडक्ट करवाएगा। नंबर 2, 10वीं का पेपर आपका स्कूल ही कंडक्ट करवाएगा, 10वीं के पेपर में कोई भी एक्सटर्नल एग्जामिनर नहीं आएगा।
दसवीं के पेपर में कोई भी एक्सटर्नल एग्जामिनर नहीं आएगा, दसवीं का पेपर आपका स्कूल ही कंडक्ट करवाएगा। अरे पढ़ने वालों, अरे दसवीं वालों, दसवीं का पेपर कोई भी एक्सटर्नल एग्जामिनर नहीं करवाएगा, आपका स्कूल वाला करवाएगा। नंबर टू, नंबर थ्री, बारहवीं के पेपर में एक्सटर्नल टीचर आएगा, बारहवीं के पेपर को एक्सटर्नल और इंटरनल मिलकर करवाएंगे। और एक बात सुनिए, आप में से कितने बच्चे हैं जो मेरी Practical की वीडियो देख चुके हैं? अब Practical की Date Sheet आ गई है तो मैं आपको बता दूं, अगर आपने मेरी ये वाली वीडियो नहीं देखी, ये देखो यूट्यूब खोलो, यूट्यूब पर लिखो फिजिक्स Practical, आपको कुछ नहीं लिखना, फिजिक्स Practical लिखना है। फिजिक्स Practical, फिजिक्स Practical लिख दिया, बस फिजिक्स Practical class twelfth, class eleven twelfth लिख लो चलो, और देखो क्या होगा। तो ये वीडियो मेरी नहीं है, ये वीडियो देखो, ये आ गई तुम्हारे भाई की वीडियो, ये देखो, ये वाली वीडियो देख लेना एक तो, इसको पाँच लाख बच्चे देख चुके हैं, और एक फेमस वीडियो भी है बहुत ज़्यादा, वो भी आप देख लेना। यहाँ पर आप लिख लेना फिजिक्स Practical अनुराग त्यागी, ये देखो फिजिक्स Practical anurag tyagi, ये देखो ये आ गया ना फिजिक्स Practical anurag tyagi, ये वाली वीडियो, इसको देख चुके हैं वन पॉइंट वन मिलियन बच्चे, मतलब इसको जो है ग्यारह लाख बच्चे देख चुके हैं। इस Practical वीडियो को आप देख लेना, how to get thirty marks in physics Practical, physics Practical में तीस नंबर कैसे प्राप्त करें, और ये पूरी पूरी ये, ये पूरी वो है। और मैं और वीडियो बनाने की कोशिश करता हूँ Practical के लिए, चिंता मत करिए, मैं आपके लिए और वीडियो बनाऊंगा अभी, जिससे आपको फ़ायदा होगा। और अगर आप कोशिश कहेंगे मुझे, अगर आप लोग कहें, कहेंगे, और अगर आप चाहते हैं कि मैं वीडियो बनाऊं तो लाइक कर दीजिए। बॉर्न एज लीजेंड, हेलो, आप रो क्यों रहे हो कि मैं आपका नाम शाउट नहीं कर रहा हूँ? सर कल से Practical है, इशिका शर्मा, वैभव गेमिंग, और मेरी तरफ से सब बच्चों को बहुत बहुत शुभकामनाएं आपके Practical की। और बिल्कुल डरिएगा मत, कोई भी प्रॉब्लम हो आप मुझे बताइएगा। और मैं आपको एक टेलीग्राम लिंक दे रहा हूँ, हेलो टीम, टेलीग्राम लिंक डालिए, बाहर मत जाइए बार बार, बाहर जाने से क्या फ़ायदा है। टेलीग्राम लिंक डालिए इसमें, और इसमें टेलीग्राम लिंक डाल दो, वहीं से है तो फ़ोन से ही टेलीग्राम लिंक पे मैं आपको कोई भी फिजिक्स की दिक्कत होगी, रीडिंग वगैरह, वो मैं आपको टेलीग्राम पर भेज रहा हूँ। तो टेलीग्राम रीडिंग लिंक भेज दीजिए बच्चों को और पिन कर दीजिए उसको टेलीग्राम का। किस किस बच्चे ने टेलीग्राम ज्वाइन कर रखा है वो अच्छी बात है, जिन्होंने नहीं कर रखा वो कर लेना। Saumya Jain, Rishabh Kumar, which book should be we practice for physics term two. देखो फिजिक्स term 2 के लिए आप जो है, आ, मैं अभी जो बुक बता रहा हूँ आपको वो बता रहा हूँ टेंथ वाले बच्चों के लिए। तो ये बुक है टेंथ वाले बच्चों के लिए, ये बुक ओसवाल गुरुकुल पब्लिकेशन की, ध्यान से देख लीजिए। और ये बुक मैं गिव अवे करूँगा, पहले भी हमने किया था, पर वो बच्चा ट्वेल्थ का था, उसको टेंथ की बुक चाहिए ही नहीं थी। तो ये आज मैं टेंथ की बुक बता रहा हूँ, ओसवाल गुरुकुल पब्लिकेशन के cbse छत्तीस sample pape हैं term 2 के लिए। तो ये सारे सब्जेक्ट के हैं, ऑल सब्जेक्ट एक ही बुक में दे रखे हैं। कमाल की बात देखिए, एक बुक में सारे सब्जेक्ट हैं। ये बुक मैंने ढूंढी है मार्केट से, ये कोई प्रमोशन नहीं हो रहा है किसी पब्लिकेशन का, इसके कोई पैसे नहीं मिल रहे हैं मुझे वहाँ से। मुझे अच्छी लगी तो मैं आपको बता रहा हूँ, अगर पैसे मिलते तो मैं इस वीडियो को शुरू में बता देता आपको कि बच्चों ये देखो मैं लास्ट में बता रहा हूँ क्योंकि इस टाइम वही बच्चे होंगे जो बिल्कुल देखो शुरू में तो बहुत सारे बच्चे बैठे हुए थे, अब मैं लास्ट में क्यों बता रहा हूँ, जो पढ़ने वाले बच्चे हैं वो लास्ट तक रुकते हैं, जिनको सिर्फ न्यूज़ लेना था वो चले गए, जो पढ़ने वाले हैं वो अभी भी हैं। तो ये बुक टेंथ के लिए है, गुरुकुल ओसवाल पब्लिकेशन की, और ये बुक मैं एक बच्चे को दे रहा हूँ। अपनी क्लास कमेंट कर दो एक बार, टेंथ या ट्वेल्थ, और कल मैं एक वीडियो बनाऊंगा उसमें ट्वेल्थ की बुक दिखाऊंगा आपको कौन सी लेनी है। इस बुक में English literature, Hindi A, Hindi B, mathematics, science, social science, सारे सैंपल पेपर, ट्वेल्थ का 2022 का पेपर, और डाउट नेट का भी कुछ दे रखा है इसमें। Question as per news, SQP pattern, cover term two second syllabus, complete solution insight दे रखा है। और ये बुक बहुत सस्ती है और इसको बहुत सारे राइटर्स ने लिखा है, मतलब इसमें एक राइटर नहीं है, इसमें सारे एक्सपीरियंस राइटर्स हैं। और ये केवल टर्म टू के लिए, टेंथ के लिए। तो टेंथ वाले बच्चे इस बुक को ले लो, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, मतलब वीडियो मिल जाएगा, डाल दीजिए फटाफट लिंक। इस किताब को खरीदने का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां से आप ये बुक परचेज कर लें, सस्ती मिलेगी आपको। और जब आप इस लिंक से लोगे जो मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहां से आपको डिस्काउंट मिल जाएगा मेरी तरफ से, क्योंकि मैं उनसे रिक्वेस्ट करी थी मैंने आज सुबह कि अगर बच्चा मेरे लिंक से कोई लेता है तो आप उसको डिस्काउंट दोगे कि हाँ सर, उसको हम आपको मार्केट से ज़्यादा डिस्काउंट दे देंगे क्योंकि आप कहोगे। लेकिन ये बुक मैं अपने पैसे से लाया हूँ, ये तीन सौ निन्यानवे रुपये का प्रिंट है और आपको ये काफ़ी डिस्काउंट मिलेगी। यहाँ पर इस पर लिखा हुआ है थ्री नाइन्टी नाइन। और सबसे अच्छी बात है कि आपको इसके बाद कोई बुक नहीं खरीदनी पड़ेगी, ये फाइनल बुक है टेंथ के बच्चों को। इसको पढ़कर आप इसको पढ़ डाला तो झिंगा लाला है। और इसमें क्या है देखिए, इसमें पूरा लास्ट में पूरा सोल्व करने के लिए दे रखा है आपको, नोट्स लिखने के लिए। यहाँ पर एसएसटी के मैप्स दे रखे हैं, ये देखो एसएसटी के मैप्स, और हर के बाद फिर खाली पेपर दे रखे हैं, सारे सैंपल पेपर सोल्व कर रखे हैं। और यहाँ पर चैप्टर वाइज देखो, मैथ्स के सारे क्वेश्चन सोल्व कर रखे हैं चैप्टर वाइज, ये देखो मैथ्स के सारे क्वेश्चन सोल्व हैं भाई। और मैं इसी से पढ़ाने वाला हूँ आपको टेंथ के एटीसी फाउंडेशन चैनल पर, जो टेंथ के बच्चे हैं वो एटीसी फाउंडेशन चैनल है हमारा, वहाँ पर उसको सब्सक्राइब कर लीजिए। और उसमें आपको मैं ये इसी बुक से पढ़ाने वाला हूँ प्रैक्टिस। तो ये बुक ले लो सब बच्चे, क्या ताकि आपको इसकी प्रैक्टिस हो जाए, ठीक है। तो बस यही बताना था। और अब मैं आपके कमेंट देख लेता हूँ। ये बुक में एक बुक तो मैं गिव अवे कर दूंगा, जो सबसे अच्छा कमेंट करेगा बच्चा क्लास के बाद, इस वीडियो के बाद, उसको ये बुक मैं दे दूंगा बच्चे को। वैभव गेमिंग सर हमारे Practical पहले ही हो गए, वेरी गुड, Practical हो गए आपके, बोर्ड के Practical तो नहीं हो सकते अभी। पार्थ पवार, समृद्ध गुप्ता है वन क्वेश्चन, आप क्वेश्चन क्वेश्चन लिख रहे हो लेकिन आपने कुछ क्वेश्चन पूछा नहीं है अपने। अगर अटेंडेंस शॉर्ट पड़ गई तो क्या एग्जाम नहीं दे पाएंगे? देखो अगर स्कूल जनरली किसी बच्चे को एग्जाम से रोकते नहीं है, बट अगर कोई बच्चा शैतान होता है, बदतमीजी करता है, तो स्कूल रोक देते हैं फिर, ठीक है ना। तो ये वीडियो आप जरूर देख लेना Practical की, आप लिखना फिजिक्स Practical अनुराग त्यागी, ये पूरी इसमें डाल देंगे हम डिस्क्रिप्शन में, सारी Practical वीडियो का लिंक डाल दीजिए डिस्क्रिप्शन में। और आपको उसका डाल दिया टेलीग्राम का, टेलीग्राम ज्वाइन कर लो सब बच्चे फटाफट, जल्दी करो एक बार टेलीग्राम ज्वाइन करो, ऊपर पिन कमेंट पे जाओ, पिन कमेंट पे जाओ, टेलीग्राम ज्वाइन कर लो और लिख दो कर दिया, टेलीग्राम ज्वाइन कर लिया लिख दो, टेलीग्राम पे क्लिक करके ज्वाइन कर लो और लिखो टेलीग्राम ज्वाइन कर लिया।
ऐसे लिखो टेलीग्राम ज्वाइन कर लिया, T J K L, T J K L comment कर दो। शानू सिंह, विष्णु पाल, डमी एडमिशन वालों का क्या? डमी एडमिशन भी रेगुलर बच्चे होते हैं बेटा। डमी एडमिशन का मतलब आपका भी Practical होगा, आपको भी पूरी प्रोसेस से निकलना पड़ेगा। डमी एडमिशन वालों जितना मजा लिया अब वो सारा आपको थोड़ा सा करना पड़ेगा practice. Love from Kashmir, Saima Bashir, thank you. Vishnu Pal, Tejas, Hema Bhuvan, sir हमारे प्री बोर्ड होने वाले हैं 28 को, रिवीजन भी नहीं कराई है सर, कैसे करेंगे हम? बेटा सबके साथ है, तो आप लोग रोना बंद कर दो प्लीज़, पढ़ाई शुरू कर दो। एक लिंक है ऊपर, वहीं पर आपको मैं कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें भेज रहा हूँ थोड़ी देर बाद, तो ये टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए फटाफट और लिख दीजिए टी जे के एल। मैं चेक कर रहा हूँ किस किस बच्चे ने ज्वाइन कर लिया है टेलीग्राम चैनल को, मैं चेक कर लेता हूँ एक बार, रुक जाइए, मैं चेक कर लेता हूँ, रुक जाओ, मैं देख रहा हूँ कौन कौन बच्चा ज्वाइन कर रहा है और कौन कौन बच्चा ज्वाइन नहीं कर रहा है। और टेलीग्राम पर मैंने गाइडलाइन भेज दी है सारी, टेलीग्राम पर ही सारी गाइडलाइन मैंने भेज दी है, वहाँ पर देख लो। और कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें भेज रहा हूँ, तो फटाफट जाओ और ज्वाइन कर लो, जल्दी जल्दी फटाफट ज्वाइन कर लो, फिर मत कहना भैया बताया नहीं आपने। ठीक है, मैं आपके नाम देख रहा हूँ किस किस ने ज्वाइन किया है, कि आप कर भी रहे हो ऐसे लिख रहे हो, क्योंकि वहीं पर आपको सारी अपडेट मिलने वाली हैं और कम्युनिटी पोस्ट पे भी डाल देंगे हम। अनीता, अरोरा, वेदांश, और मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ हाथ जोड़कर, बहुत सारे यूट्यूब पर फर्जी चैनल चल रहे हैं और देखिए मुझे उनसे कोई वो नहीं है, वो अपना काम कर रहे हैं, लेकिन मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा उनकी वीडियो देखो या ना देखो आपकी मर्जी है, बट उनकी वीडियो देखकर अपने, अपने आप को टेंशन में मत रखा करो, रिलैक्स रहा करो। या तो आप cbse की वेबसाइट देख लिया करो या Exam Jankari देख लिया करो। Exam Jankari पे ये मैं आपसे प्रॉमिस कर रहा हूँ, Exam Jankari, anurag tyagi classes, ATC foundation, इन चैनल पर कभी भी आपको कोई भी गलत न्यूज़ नहीं दूंगा। मैं अपनी मम्मी की कसम खाकर आपसे कह रहा हूँ आज, मम्मी कसम से बड़ी कोई कसम नहीं होती, मैं अपनी मम्मी कसम खा रहा हूँ, आ, कभी भी कोई कुछ भी हो जाए कोई गलत न्यूज़ आपको नहीं मिलेगा, चाहे कुछ भी हो जाए, कोई क्लिक बेट, कोई कुछ नहीं, कोई कुछ भी कहता रहे, जलने वाले जलते रहते हैं, और हमेशा जो अच्छा इंसान होता है उसी को टारगेट किया जाता है, ये तो आपको पता ही होगा। सो प्लीज़ आप लोग बिल्कुल डरिए मत, रिलैक्स रहिए। अगर ये लाइट लग जाएंगी तो कोई दिक्कत नहीं होगी, एक लाइट और मंगा लेते हैं ऐसी, दूसरी बड़ी लाइट वहाँ। अच्छा ओके बच्चों, शगुन, यश राजपूत, अब चलिए मैं आपके नाम शाउट कर देता हूँ एक बार जिन बच्चों ने लाइक और शेयर कर दिया है, और फिर मैं उम्मीद करूंगा कि आप लोग बहुत मेहनत से पढ़ोगे और अपने Practical को अच्छी तरह फाइल बना लेना, क्योंकि आपको मैंने बताया है कि जो बच्चे फाइल बना लेंगे उन बच्चों को ज़्यादा नंबर मिलेंगे, और जो बच्चे प्रोजेक्ट बनाएंगे अपनी तरफ से अच्छा सा कोई प्रोजेक्ट, उनको ज़्यादा नंबर मिलने वाले हैं। सो, अभी अगर आप देखना चाहते हो कि आपकी जो यहाँ पर हम, मैं आपको लाइव ले रहा हूँ, वो आपकी चैट भी मैं आपको दिखा देता हूँ, जो आप चैट कर रहे हो वो भी आपको दिख जाएगी। देखिए लाइव दिखेगी अभी आप, ये लाइव सेशन चल रहा है और ये चैट चल रही है यहाँ पर, ये देखिए मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये है चैट, ये चैट है आपकी, मैं यहीं से चैट पढ़ रहा हूँ, एक मिनट।
ये देखिए वैभव, सौम्या जैन, क्षितिज, संचित रे, प्रज्ञा और कौन कौन बच्चे, संचित, दीपांश, विवेक, हर्ष, क्या बात है, पूजा, वंशिका, जागृत कंसल। ये देखो आपके नाम आ रहे हैं यहाँ पर, देख लो, अपने नाम पढ़ लो भाई जल्दी जल्दी, देख लो देख लो, नहीं नहीं देख लो देख लो। मोनिका गोयल, कैलीग्राफी अब सर बुक के लिंक डाल दीजिए, क्लास टेंथ डाल दिया लिंक, क्यों नहीं डाल रहे हो? फटाफट लिंक डालो उसमें, मोबाइल से डालो, लिंक डालो फटाफट बेटा। लिंक अभी डाल रहे हैं क्लास के, अभी थोड़ी देर में आपको लिंक मिल जाएगा। सेवेंटी फाइव अटेंडेंस का क्या करें, अपने स्कूल से बात कर लीजिए एक बार। अगर आपके स्कूल ने आपकी अटेंडेंस शॉर्ट कर रखी है तो बात कर लो कि सर प्लीज़ सर, है ना, मजबूरी थी, मेडिकल वेडिकल दे दो, अपनी प्रॉब्लम बता दो, स्कूल मान जाएगा, रिक्वेस्ट कर लेना। और ये बुक आपको मैं एक बच्चे को दूंगा, ये आपके नाम आ रहे हैं यहाँ पर, ध्रुव आ रहा है, ईशांत अरोरा और ऋषभ, रचित, ओ भाई कितनी स्पीड से लिख रहे हो आप लोग, दीपांशु, अमय, शगुन, ध्रुव गर्ग। ये बुक मैं आपको एक बच्चे को दूंगा जो सबसे अच्छा कमेंट करेगा और सबसे ज़्यादा शेयर करेगा इस वीडियो को। तो आपको कमेंट में ये बताना है कि आपने कितने लोगों को शेयर किया है वीडियो को, कितने ग्रुप में शेयर किया है। तो जो बच्चा सबसे ज़्यादा शेयर करेगा, सबसे ज़्यादा अच्छा कमेंट करेगा, उसको ये बुक दूंगा मैं टेंथ के बच्चे के लिए, ठीक है। और अगर आप ट्वेल्थ के हो या इलेवेंथ के हो और आपके घर में कोई टेंथ का बच्चा है तब भी आप कमेंट कर सकते हो ताकि बुक आपको मिल जाए। आपको एड्रेस देना पड़ेगा, हम अपने खर्चे पर आपको बुक भेजेंगे, आपको पैसे नहीं देने, कुरियर का खर्चा भी हम ही देंगे आपको, ठीक है बच्चों। तो I hope सारी इन्फॉर्मेशन हो गई है। दो मार्च से Practical है, एक्सटर्नल नहीं आएगा टेंथ में, रिजल्ट की डेट का कुछ पता नहीं है बेटा। ओके हुसैन, अभी आपकी दिल देने की एज नहीं है बेटा, अभी पढ़ाई करने की एज है। तनिष त्यागी, निशाग्र तनवाला, अमय ठक्कर, ध्रुव गर्ग सर मैंने अपने प्री बोर्ड लीव कर दिए तो अब मैं क्या करूं मैं? अगर आपने प्री बोर्ड छोड़ दिए तो दूसरे प्री बोर्ड में आप चले जाना, लेकिन प्री बोर्ड दो, प्री बोर्ड छोड़ो मत सारे। ये दो बार कैसे हो रहा है इधर इधर, ये क्या हो रहा है? दो बार जिसमें डिवाइड हो रहा है बोर्ड? नहीं तो बोर्ड में तो वही दिखेगा जो है रियल में। अच्छा, ओ my God. <laughs> तो काफ़ी नाम बच्चों के दिख रहे हैं यहाँ पर मुझे। श्रेयांश सेंद्रे, समृद्धि गुप्ता, जागृत कंसल, तेजस, लवकुश वर्मा, अमय ठक्कर, वैभव गेमिंग, तेजस, सौरभ राय, सौम्या जैन। एक बार सारे बच्चे अपने अपने शहर का नाम लिखो जरा और अपने स्कूल का नाम लिखो, कमेंट करो फटाफट, फिर मैं जा रहा हूँ क्योंकि मुझे और भी वीडियो बनानी है। एक बार सारे बच्चे अपने स्कूल का और शहर का नाम लिख दीजिए जल्दी जल्दी।
और ये पुष्कर नीमा, मम्मी की तबीयत ठीक है बेटा, आप जागृत कंसल। एक बार जो टेलीग्राम का लिंक है उसको शेयर कर, उसको ज्वाइन कर लो फटाफट। और लिंक जा चुका है अमेज़न का, अमेज़न का लिंक होगा। इस बुक को खरीदने का लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से खरीद लीजिए फटाफट, तो आपको बहुत फ़ायदा होगा। साजिया सुम्बुल, ऐसी बातें नहीं लिखते, माँ हो गई, ये ऐसी गाली मम्मी के लिए मत लिखिए अपनी, please. Respect woman, respect your mother. Ishant Arora Delhi, Muzaffarnagar, triggered gaming, क्या बात है Muzaffarnagar, Prayagraj GMS, Samriddhi Gupta, neon XD, Aanchal Yadav, calligraphy hub, Zeros gamer YT, Mehul, king prince, Priya O M M M, Vedansh Chitransh vlogs, Arnav, Lavkush Verma Sharma, neon XD, Nakul Meena, Anant, Tejas, Delhi Bal Bharti, आपका तो पता है मुझे, और Sanidhya Raj, Deepanshu, Krish Uppal, Prakhar Gogia, king prince PCR. देखो मैं उन बच्चों के नाम पहले पढ़ रहा हूँ जिन्होंने लाइक कर रखा है और शेयर कर रखा है, तो भाई लाइक और शेयर करने वालों के नाम पहले पढ़ रहा हूँ, ठीक है। Adarsh Mishra, love you too. Zeros gamer, sir आज मेरा इलेवेंथ का Practical था, केमिस्ट्री वाला सर ने वाइवा लेने से पहले कुछ भी पूछ की आता है तो मैंने बोला यस सर आता है सर, जाओ फिर। इलेवेंथ के Practical में कोई सीरियसनेस नहीं होती है, ट्वेल्थ के Practical में ऐसा नहीं होगा कि जाओ। <laughs> ट्वेल्थ में आपकी वो अच्छी तरह वाइवा लेंगे, ठीक है ना। Hussain Mudassir, Nikunj Srivastava, Ishant Arora, Shanu Singh sir, Lucknow millennium school, okay, cosmic anime, Vedansh. अच्छा मुझे भी Practical लेने आना है तो किसके स्कूल में आऊँ मैं? कौन बच्चा चाहता है कि आपके स्कूल में मैं एग्जामिनर बन के आऊँ, वो कमेंट करिए। क्या आप चाहते हो आपके स्कूल में एग्जामिनर आऊँ? डिवाइन फगवाड़ा पंजाब, सानिध्य राज, अरे फगवाड़ा, फगवाड़ा में मैं एक विक्टोरिया पब्लिक स्कूल है, वहां पर इंटरव्यू देने गया था एक बार मैं। फगवाड़ा का विक्टोरिया पब्लिक स्कूल, वहां पर मैं इंटरव्यू देने गया था। उन्होंने मुझसे पास कर लो पूछा था, इतनी दूर गया था मैं ट्रेन में, मेरे पास एक छोटा सा कंबल था, ठंड पड़ रही थी, दिसंबर का महीना था, वो कंबल मैंने एक आदमी को दे दिया और मैं ठंड में कांपते कांपते गया, बुखार हो गया था मुझे। फगवाड़ा का है कोई विक्टर, अभी भी स्कूल है वो विक्टोरिया पब्लिक स्कूल, सानिध्य? Amay Thakur, king prince, Subey Zafar, Abhishek Kumar, Mehul, DSR modern school, Quark sir मैं जेई ड्रॉपर हूँ और cbse इंप्रूवमेंट भी दे रहा हूँ, what to do. अच्छी बात है, cbse में मार्क्स बढ़ जाएंगे आपके और जेई भी निकाल दो, मेरा आशीर्वाद आपके साथ है। शिकारपुर, फ्लोराडेल, Shagun, Tejas Makwana, Kajal Kumari, the Quark, Vedansh, Chitransh vlogs, calligraphy. अगर आप चैनल को सपोर्ट करना चाहते हैं, एक बच्चा पूछ रहा है सर आपको मैं सपोर्ट करना चाहता हूँ कैसे करूँ, तो उसके तीन तरीके होते हैं। आप चैनल की वीडियोस को शेयर करिए, लाइक करिए, आप चैनल को सुपर चैट करिए, आप चैनल की लोगों को बताइए कि इसको सब्सक्राइब करें। सुपर चैट करके या पेटीएम करके, पेटीएम नंबर है nine eight one eight triple seven six double two, इस नंबर पर आप हमें सपोर्ट कर सकते हैं, ठीक है। सर Practical बेस्ड क्वेश्चन पे वीडियो बनाओ प्लीज़, ओके। अनअकैडमी पर मेरी Practical बेस्ड वीडियो आ चुकी है, स्पेशल क्लास में। तो अनअकैडमी लर्निंग ऐप डाउनलोड कर लो और वहाँ पर A T C ten code डालो। जब वो पूछेगा आपसे कोड, तो ए टी सी टेन कोड डाल देना। अनअकैडमी के स्पेशल क्लास फ्री होती हैं, वहाँ पर मैंने Practical की इलेवेंथ की और ट्वेल्थ की दोनों वीडियो बना दी, उनको देख लो एक बार। वैसे मैं यहाँ बना दूंगा अगर आप कहोगे तो। नियॉन एक्सडी से you are working so hard for us, thank you sir. ऐसे ही हमें हेल्प करते रहना, हमेशा हेल्प करते रहूँगा, भगवान ने चाहा तो। आप अपना प्यार रखिए मेरे लिए और चैनल को सपोर्ट करिए, सुपर चैट करिए, शेयर करिए, लाइक करिए और पेटीएम भी कर सकते हो nine eight one eight triple seven six double two. Sir I share to two forty eight people. Nisha ने टू फोर्टी एट पीपुल्स को शेयर कर दिया है। तो निशा की तरह आपने कितने लोगों को शेयर किया है, कितने ग्रुप्स में शेयर किया है इस वीडियो को। आप ये वीडियो अपने स्कूल के ग्रुप में भी शेयर कर सकते हो, क्योंकि ऑफिशियल वीडियो है तो स्कूल को भी बच्चों को पता चल जाएगा, टीचर्स को पता चल जाएगा ये बहुत ही अच्छी वीडियो है, सारे बच्चों को पता चलेगा। तो आप अपने स्कूल के बच्चों को अपने स्कूल के ग्रुप में भी इसको शेयर कर दीजिए। कितनी देर हो गई मैं लाइव? ओके बच्चों, तो बस यही बात है। अब मैं इसको लाइव को ख़त्म करना चाहूँगा, काफ़ी देर हो गई है, पचास मिनट के आसपास होने वाली है। तो मैं एक बार रिपीट कर देता हूँ आपको, आपके Practical दो मार्च से हैं, दो मार्च से स्टार्ट होकर लास्ट एग्जाम के दस दिन पहले तक Practical होंगे। दसवीं क्लास में कोई एक्सटर्नल एग्जामिनर नहीं आएगा, बारहवीं क्लास में एक्सटर्नल एग्जामिनर आएगा। जो बच्चे प्रोजेक्ट बनाएंगे उनको एक्स्ट्रा मार्क्स मिलेंगे, जो बच्चे प्रोजेक्ट नहीं बनाएंगे उनको कम नंबर मिलेंगे, और जो बच्चे प्रोजेक्ट अच्छा बनाएंगे एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी खुद से उनको ज़्यादा नंबर मिलेंगे, और जो बच्चे मार्केट से लेके जाएंगे उनको कम नंबर मिलेंगे, चार्ट बनाएंगे। लेकिन कुछ ना कुछ बना के ले जाना, अगर आप कुछ बड़ी चीज़ ना बना पाओ तो छोटी चीज़ बना लेना, है ना, पर बना के ले जाना, इसका इंप्रेशन पड़ता है। अपनी Practical फाइल को कवर कर लेना, उस पर सुंदर सी हैंड राइटिंग में नाम लिख लेना अपना, ज़्यादा डेकोरेट मत करना, सिंपल रखना, फिजिक्स है, आर्ट की क्लास नहीं है, ज़्यादा डेकोरेशन की जरूरत नहीं है, लेकिन अच्छी सुंदर साफ सुथरी एक वो चढ़ाना है, उसके ऊपर कवर, उसके ऊपर पन्नी चढ़ा लेना, अपने स्कूल का नाम, एग्जामिनर का नाम, इंटरनल का, प्रिंसिपल के साइन करवा लेना, और भाई डायग्राम अच्छी तरह बनाना, खासकर रे ऑप्टिक्स के डायग्राम का ध्यान रखना, उसमें बहुत ज़्यादा ध्यान रखना होता है। और अपनी Practical फाइल को चेक करवा लेना, अगर कोई गलत हो उसको ठीक कर लेना। अगर आपका टीचर आपकी Practical फाइल में रेड रेड कर देता है, उससे डरना मत, वो अच्छी बात मानी जाती है, उससे पता चलता है कि आपने चेक करवाई और आपने गलती सुधारी, क्योंकि आप साइंटिस्ट नहीं हो, Practical करना आपको हर बार परफेक्ट नहीं होगा। तो कुछ बच्चे डर जाते हैं रेड रेड मार्क्स से, वो अच्छा है, रेड मार्क्स लग रहे हैं मतलब आप कॉन्टैक्ट में हो टीचर के, उसके आपको फर्क पड़ता है, उससे आपको अच्छा नंबर मिलता है। और सारी टिप्स एंड ट्रिप्स के लिए मैं आपको और वीडियो देता रहूँगा। तो thank you very much, love you all, सबको मेरा नमस्कार, सत श्री अकाल, सलाम वालेकुम, जय हिंद, राम राम, ऑल द बेस्ट। शेयर कर देना।